हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Study Fusion पर। और आज की EngineeringDrawing की क्लास में बात करेंगे INSTRUMENT BOX की, BEAM COMPASS की और SAND PAPER BLOCK की। तो वीडियो स्टार्ट करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो सबसे पहले देखते हैं INSTRUMENT BOX। इसमें क्या-क्या इंस्ट्रूमेंट होते हैं हमारे पास, ये सभी एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले लार्ज साइज compass, ये जो आप लास्ट डायग्राम देख रहे हैं ये लार्ज साइज compass, और इसको हम यूज़ करते हैं सर्कल और आर्क ड्रॉ करने के लिए अप टू 120 mm। Compass के दो लेग होते हैं, जिसमें एक लेग पर पॉइंटेड नीडल लगी होती है और दूसरे लेग पर पेंसिल की लेड हम लगा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है लार्ज साइज divider. ये सेकंड नंबर पे लार्ज साइज divider आप देख सकते हैं, और इसका यूज किया जाता है किसी स्ट्रेट लाइन को या फिर किसी कर्व को कुछ इक्वल डिस्टेंसेस में डिवाइड करने के लिए, या फिर किसी डिस्टेंस को स्केल या ड्राइंग के दूसरे पार्ट से किसी और पार्ट पर ट्रांसफ़र करने के लिए। और इसकी भी जो डिवाइडिंग की लिमिट होगी वो होगी 120 mm। उसके बाद स्मॉल bow compass, ये यूज किए जाते हैं छोटी आर्क और छोटे सर्कल बनाने के लिए। ये आप फर्स्ट नंबर पे देख सकते हैं, ये स्मॉल bow compass है, यहाँ बीच में एक स्क्रू लगा होता है जिसकी मदद से हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं, और इसकी मदद से हम आर्क और सर्कल बना सकते हैं अप टू 25 mm। और इससे बड़े सर्कल के लिए हमें लार्ज साइज compass यूज करना पड़ता है। उसी प्रकार स्मॉल bow divider होगा जो डिवाइडिंग का काम करेगा 25 mm तक। इसके अलावा हमें 120 mm से ज़्यादा की रिक्वायरमेंट है तो हम लेंथनिंग बार compass के साथ ऐड करके यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक लेंथनिंग बार इसमें compass में अटैच की गई है, जिसकी मदद से हम थोड़े और लार्ज साइज के सर्कल्स या आर्क बना सकते हैं। उसके अलावा पेंसिल लेड हमारे INSTRUMENT BOX में होगी। उसके अलावा इंकिंग पेन या फिर रूलिंग पेन हम जिसको बोलते हैं, इनका यूज किया जाता है इंकिंग लाइंस बनाने के लिए ड्राइंग में। और लास्ट में हमारा इंक bow compass, और इसका हम यूज़ करेंगे इंकिंग सर्कल और आर्क बनाने के लिए। जैसा कि मैंने आपको बताया लेंथनिंग बार का हम यूज़ करेंगे अगर 120 mm से ज़्यादा रेडियस के हमें सर्कल्स चाहिए, लेकिन लेंथनिंग बार के बाद भी हमें अगर वो साइज़ नहीं मिल पाता तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम यूज़ करेंगे BEAM COMPASS. ये BEAM COMPASS की दो इमेजेस आप देख सकते हैं, जिसमें एक बीम होगा, एक स्लाइडिंग सॉकेट होगा, और इसका यूज़ हम करेंगे लार्ज साइज के सर्कल बनाने के लिए जिनको हम रेगुलर compass से नहीं बना सकते। और अब लास्ट में देख लेते हैं एक बार sand paper block. Sand paper block का हम यूज़ करते हैं पेंसिल पॉइंट को शार्प करने के लिए। कुछ टाइम ड्राइंग पर काम करने के बाद पेंसिल का पॉइंट काफ़ी डल हो जाता है, तो उसको शार्प करने के लिए हमें जीरो ग्रेड के SAND PAPER पे उसको शार्प करते रहना चाहिए। तो ये काम है SAND PAPER BLOCK का।
इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, इसे शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you and take care.